Hello everyone, welcome to Sonam classes. आज जो है हम अपने टू इवेंट से रिलेटेड जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ सेट्स के हम क्वेश्चन कर रहे थे उसका पार्ट थ्री कर रहे हैं। आज भी हम अपने टू इवेंट्स का ही क्वेश्चन करेंगे और उसके अंदर हम जो यूनिवर्सल से रिलेटेड, जैसे मैं आपको हमेशा कहती थी कि यूनियन और यूनिवर्सल में आपको चूज़ करना होता है कि यूनियन गिवन है या फिर यूनिवर्सल गिवन है। तो जो अब हमारा क्वेश्चन आएगा, ये टाइप बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिया जाएगा कि आपने जैसे अभी तक क्वेश्चन किए हैं, कभी आपसे नंबर ऑफ ए पूछ लिया गया, कभी नंबर ऑफ बी पूछ लिया गया, कभी ए यूनियन बी पूछ लिया गया या कभी ए इंटरसेक्शन बी पूछ लिया गया, ठीक है। अब हमसे ये पूछा जाएगा कि भाई नाइदर ए और नॉर बी, मतलब अगर आपके टू इवेंट्स हैं तो वो कहते हैं ना तो ए हो और ना ही बी हो। तो इस चीज़ को कैसे फाइंड करते हैं, सबसे पहले मैं इसका बेसिक करवाती हूँ एंड then इससे रिलेटेड एक आपको क्वेश्चन करवाऊंगी जो कि टाइप बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस टाइप के सभी क्वेश्चन इसी तरह से होंगे, ठीक है। चलो देखो, नाइदर ए और नॉर बी निकालने के लिए जो हमें फॉर्मूला रेडी करना है, इसके लिए अब सबसे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, ध्यान से सुनना। मान लो आपकी क्लास में से, मान लो आपकी क्लास में हंड्रेड स्टूडेंट हैं, ध्यान से सुनना, कितने स्टूडेंट हैं, हंड्रेड। और मैंने ये कहा कि वो स्टूडेंट हैंड रेस करो जो मैंगो लाइक करते हैं। ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, वो स्टूडेंट हैंड रेस करो जो कि मैंगो लाइक करते हैं, ठीक है। तो कितने बच्चों ने हाथ खड़ा करा, फिफ्टी स्टूडेंट्स ने हैंड रेस कर दिया, ओके। अच्छा, अब मैंने कहा हैंड डाउन कर लो, ओके। फिर मैंने कहा अच्छा अब वो स्टूडेंट हैंड रेस करो जो एप्पल लाइक करते हैं। अब एप्पल कितने स्टूडेंट लाइक करते हैं, वो थे फोर्टी, उन्होंने भी हैंड रेस कर दिया, ठीक है। क्लास में टोटल स्ट्रेंथ कितनी है, हंड्रेड की, ओके। मैंगो लाइक करने वाले कितने हैं, फिफ्टी, और एप्पल लाइक करने वाले कितने हैं, फोर्टी, ठीक है। तो अब जो मैंगो लाइक करते हैं भाई, जिन्होंने हैंड रेस किया, क्या पता उसमें वो भी हो जिनको एप्पल भी पसंद है भाई मैंगो भी पसंद है। इसी तरह से एप्पल वाले में भी क्या पता वो भी हो जिन्हें एप्पल भी पसंद है मैंगो भी पसंद है, ठीक है। तो मैंने ना अब ये कहा वो बच्चे अब हैंड रेस करो जिन्हें दोनों चीज़ें पसंद है एक साथ, एप्पल और मैंगो दोनों चीज़ें लाइक करते हैं, ओके। तो अब ट्वेंटी बच्चों ने हाथ खड़ा कर लिया। अब ध्यान सुनो, ये ट्वेंटी बच्चे इसमें भी हैं, और ये ट्वेंटी इसमें भी हैं, क्योंकि सेम हो गए ना, कॉमन हो गए, क्योंकि जब मैंने कहा मैंगो वाले हैंड रेस करो तो पचास बच्चों ने हाथ खड़ा किया, तो इसमें बीस बच्चे वो भी हैं जिनको कहीं ना कहीं एप्पल भी पसंद है। इसी तरह से एप्पल वाले फोर्टी हैं, ठीक है, तो उसमें भी ट्वेंटी ऐसे हैं कि कहीं ना कहीं उन्हें मैंगो पसंद है। तो आप ये ध्यान दो कि देखा जाए तो फिफ्टी और फोर्टी और ये ट्वेंटी, ध्यान से सुनना मैं अब क्या कहना चाह रही हूँ। भाई असली में तो देखा जाए, अगर मैं कहूँ सिर्फ मैंगो वाले तो आप कहोगे तीस हैं, सिर्फ एप्पल वाले बीस हैं और कॉमन वाले बीस हैं, तो टोटल बच्चे कितने हो गए? भाई आपने कहा अच्छा वो वाले हाथ खड़ा करो जो सिर्फ और सिर्फ मैंगो लाइक करते हैं, तो आप कहोगे उन्हें, तो ऑब्वियस ही बात है थर्टी बच्चे करेंगे। मैंने कहा सिर्फ और सिर्फ वो बच्चे हैंड रेस करना जो सिर्फ और सिर्फ एप्पल, सिर्फ और सिर्फ एप्पल लाइक करते हैं, तो ट्वेंटी थे क्योंकि भाई टोटल चालीस में से बीस कॉमन थे। अब मैंने कहा वो हाथ खड़ा करो जो दोनों चीज़ें, क्योंकि उनके हाथ नहीं खड़े करवाए थे ना, दोनों चीज़ें लाइक करते हैं, ठीक है, बहुत लाइक, ओके। तो किससे कितने ने खड़ा कर लिया, ट्वेंटी ने। तो आप देखो ये भी अलग बच्चों ने हाथ खड़े किए, ये भी अलग बच्चों ने हाथ खड़ा करे, ये भी अलग बच्चों ने हाथ खड़े, क्योंकि ये है सिर्फ मैंगो वाले, ये है सिर्फ एप्पल वाले, और ये है वो जो एप्पल और मैंगो दोनों लाइक करते हैं। तो टोटल कितने बच्चे हो गए देखा जाए तो तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर। लेकिन क्लास में तो कितने बच्चे थे, हंड्रेड। हाथ तो खड़ा कितनों ने किया है, सेवेंटी। तो तीस बच्चे क्या कर रहे हैं? अब उन तीस बच्चों से पूछा कि आपने क्यों नहीं हैंड रेस किया, वो कहेंगे ना भाई मैम आपने ये कहा कि वो बच्चे हैंड रेस करो मैंगो लाइक करते हैं, कह रहे हम नहीं करते मैंगो लाइक। अच्छा मैम ने कहा तो फिर एप्पल, कहते हैं हम एप्पल भी लाइक नहीं करते। तो इससे क्या मीनिंग निकल कर आया कि जो टोटल स्ट्रेंथ थी वो है हंड्रेड, लेकिन ये जो है सेवेंटी ये है यूनियन को रिप्रेजेंट करने वाला। कि मतलब यूनियन में ये होता है जिस चीज़ के बारे में बात करी गई है, जैसे मैंगो और एप्पल की बात की गई है, तो कुछ ना कुछ, चाहे एक ही चीज़ लाइक कर ले, चाहे मैंगो लाइक कर ले, चाहे खाली एप्पल लाइक कर ले, चाहे दोनों चीज़ें लाइक कर लें, यूनियन में सारी ये वाली चीज़ होती है, ठीक है। तो अब बताओ ये जो सौ बच्चे थे पूरी क्लास और ये जो सत्तर बच्चे हैं, ये सौ है पूरी क्लास, होल क्लास, और ये सत्तर कौन है जो कुछ ना कुछ लाइक करते हैं, चाहे फिर वो मैंगो करें, चाहे फिर वो एप्पल करें, चाहे फिर वो बोथ, दोनों चीज़ें करें, मतलब कुछ ना कुछ तो लाइक करते हैं ना, चाहे एक चीज़ करें। ओके, ये है पूरी क्लास। इसका मतलब देखा जाए तो इसमें से जब ये थर्टी निकले तो ये वो थे जो ना तो मैंगो लाइक कर रहे हैं नॉट लाइक एप्पल, जो ना तो एप्पल लाइक करें। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि ये टोटल, मैं आपको कहती थी ना हमेशा आ, कि जो टोटल होता है, मैंने प्रीवियस वीडियो जो इसका Part-1 और Part-2 बताया है, तो मैं हमेशा बोलती थी कि बच्चे टोटल को जब लेते हैं तो ध्यान से देखो ये यूनियन है या यूनिवर्सल है। तो बहुत डाउट क्लियर हो, बहुत डाउट होता था कि भाई यूनियन ले यूनिवर्सल, तो उसके लिए तो मैंने आपको ट्रिक बता दी थी, है ना, कि यूनियन के फॉर्मूले में देख लो, अगर तो यूनियन को लेने से चारों चीज़ें हो गई तो that means वो यूनियन नहीं है, वो यूनिवर्सल है। लेकिन असल में देखो ये भी टोटल को रिप्रेजेंट करने वाले, ये भी टोटल को, लेकिन ये वो टोटल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिसमें सब कुछ है, होल, मतलब जो चीज़ हो सकती है सब, भाई इसमें वो भी हो सकते हैं, खाली मैंगो वाले, खाली एप्पल वाले, दोनों वाले, वो भी जो कुछ भी ना हो। तो यूनिवर्सल के पास क्या है कि बस सब कुछ, तो दैट इज ओवर यूनिवर्सल, ये भी टोटल है, and that is over union, ये भी टोटल है, लेकिन ये वो वाला टोटल है जो कुछ ना कुछ लाइक करता है, जिस क्वेश्चन के बारे में बात हो रही है, और ये वो लाइक भी कर सकता है, नहीं भी कर सकता। तो अब ध्यान रखना, फॉर्मूला हमारा रेडी हो गया कि भाई अगर यूनिवर्सल में से देखो 100 में से 70 लेस किया तब आंसर आया ना, 30 बच्चे वो आए ना जो कुछ नहीं लाइक करते, तो फॉर्मूला क्या बन गया कि कभी भी आपको नाइदर निकालना हो, नाइदर ए नॉर बी, तो आप यूनिवर्सल में से यूनियन को क्या कर दो, लेस। तो देख लो हमारा फॉर्मूला रेडी हो गया। फॉर्मूला कैसे रेडी हो गया देखो, तो फॉर्मूला हमारा क्या बन गया कि अगर हमें दो इवेंट में कभी भी मतलब नोट निकालना हो दोनों का, ना वो हो ना वो हो, नाइदर ए नॉर बी, तो आपने हमेशा क्या करना है, यूनिवर्सल में से उनकी यूनियन को लेस करना है। मतलब जब आपको नाइदर निकालना हो तो यूनिवर्सल भी पता होना चाहिए, वो तो पक्का गिवन में दे देगा, और यूनियन हम निकाल लेंगे फॉर्मूले से और दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, यूनिवर्सल में से यूनियन को लेस कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, नाइदर ए नॉर बी। बस फॉर्मूला बन गया। और इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है क्योंकि इसमें अपने आप ही यूनियन की भी चीज़ हमसे निकलवा लेता है। तो इससे रिलेटेड मैं आपको एक क्वेश्चन करवाती हूँ, तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो आप कर लेना, ये टाइप इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आ, देखो, in a recent survey of 5000 people, it was found that 2800 read Indian Express and 2300 read the Tribune, while 400 read both the papers. ध्यान से पढ़ो, एक रिसेंट सर्वे था, कितने लोगों का किया गया, 5000 का, जिसमें से ये पाया गया कि इंडियन एक्सप्रेस जो न्यूज़पेपर है वो कौन रीड करता है, 2800 पीपल, और ट्रिब्यून वाले कौन लाइक, अ, रीड करते हैं, 2300। इसी तरह से 400 वो हैं जो दोनों ही पेपर, यानी कि जो इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़ते हैं और जो ट्रिब्यून भी पढ़ते हैं। तो सबसे पहला हमारा जो काम होता है क्वेश्चन का ये होता है कि ये फाइंड आउट करना कि हमारा क्वेश्चन 2 इवेंट का है या 3 इवेंट का है।
तो हमने देखा कि यहाँ पर दो ही चीज़ों के बारे में बात करी है कि जो पीपल है वो रीड करते हैं इंडियन एक्सप्रेस, पीपल जो है वो रीड करते हैं द ट्रिब्यून। तो हमने सबसे पहले ए और बी नाम बना लिया, तो सबसे पहले यही लिख देते हैं। देखो A event and B event बनाया हमने, ये आया हमारा पीपल who read कौन सा है, first one is Indian Express, okay, and the second one B नाम दिया हमने people who read the Tribune. Okay, A भी हो गया। अब डाटा भी साथ साथ नोट करते हैं। कहते हैं फाइव थाउजेंड पीपल, इसके बारे में हम बाद में डिस्कशन करेंगे। हमने देखा ट्वेंटी एट हंड्रेड ऐसे हैं जो इंडियन एक्सप्रेस, तो ट्वेंटी एट हंड्रेड हो गए हमारे इंडियन एक्सप्रेस के। इंडियन एक्सप्रेस का नाम क्या था, A. So number of A हमारा कितना हो गया, twenty eight hundred. Okay, twenty three hundred Tribune, Tribune का नाम हमारा क्या है, B, which is twenty three hundred. Okay, and then four hundred is read both the papers, both मतलब intersection, so number of A intersection B is equal to four hundred. Okay, हाँ जी, अब आ जाओ इस पे। This is our total. जिस चीज़ के बारे में मैं हर क्वेश्चन में बोलती थी कि टोटल पता नहीं यूनियन भी हो सकता है, यूनिवर्सल भी हो सकता है, तब तक हमारा हमेशा ही वो यूनियन बना था। मैं आपको तब ये कहती थी आप एक बार इसे यूनियन सोच के देखो और ये देखो आपके फॉर्मूले की सारी चीज़ें बन जाती हैं। अब देखो अगर मैं इसे यूनियन सोचती हूँ फाइव थाउजेंड को, ठीक है, तो यूनियन का फॉर्मूला क्या होता है, पहले यूनियन, फिर नंबर ऑफ ए, फिर नंबर ऑफ बी, फिर number of A intersection B. अगर मैंने इसे यूनियन मान लिया तो फॉर्मूले की तो चारों चीज़ें हो जाएंगी, तो पॉसिबल ही नहीं है। और कभी भी ये फाइव थाउजेंड इस चीज़ को सॉल्व करके यूनियन का काम कर भी नहीं पाएगा, ठीक है। वो तो हमने जस्ट ट्रिक बना रखी है। इसका मतलब आप देखो अगर इसे यूनियन मानते तो ये भी यूनियन भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, ये भी पता चल गया, नहीं, जबकि इसको सॉल्व करके ये यूनियन आती भी नहीं है। वो तो बात की बात है, हम सॉल्व अभी करके थोड़ा देख रहे हैं, हमने तो ट्रिक बना रखी है। यही चीज़ थी कि ये वाला जो टोटल है that means ये यूनियन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिवर्सल को। क्यों? क्योंकि अगर इसको यूनियन मानते तो यूनियन भी पता है एक फॉर्मूले का, ए भी पता है, बी भी पता है, ए इंटरसेक्शन बी भी पता है, और जबकि इसको सॉल्व करोगे तो ये बनता भी नहीं है। तो हमने ट्रिक के अकॉर्डिंग पता किया कि this is over a universal.
ओके, नाउ अब हमें जो जो चीज़ें फाइंड आउट करनी है वो फाइंड आउट करके देखते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें बतानी है। फर्स्ट वन कहते हैं how many read neither Indian Express nor Tribune. ना तो इंडियन एक्सप्रेस और ना ही ट्रिब्यून। तो नाइदर इंडियन एक्सप्रेस मतलब ए और ट्रिब्यून मतलब बी। तो हमें फर्स्ट पार्ट के अकॉर्डिंग क्या फाइंड आउट करना है, नाइदर ए नॉर बी। आता है ना फॉर्मूला, अभी जस्ट पढ़ के आए हैं। ओके चलो ये तो हम लगा देंगे। According to our second part, how many read Indian Express only. Indian Express का नाम क्या है, ए और ओनली। दैट मीन्स हमें सेकेंड पार्ट में फाइंड आउट करना है ए ओनली। ए ओनली का मतलब मालूम है ना, ए माइनस बी निकालना है। क्वेश्चन मार्क डाल दिया। Now our third part, Tribune only. Tribune only, Tribune मतलब आपका क्या है Tribune, B. That means we have to find B only, और बी ओनली का नाम क्या है, बी माइनस ए। क्लियर हो गया। तो हमें तीनों पार्ट बताने हैं, इसका भी फॉर्मूला आता है, इसका भी आता है, इसका भी आता है। नाइदर ए नॉर बी का फॉर्मूला क्या था, number of U minus number of A union B, ठीक है। Second, number of A minus B का फॉर्मूला क्या है, number of A minus number of A intersection B, okay. Number of B minus A का formula number of B minus number of A intersection B. अगर आपने इस प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ सेट्स की Part-1 Part-2 नहीं देखा है तो इससे करने से पहले आप वो दोनों वीडियोस ज़रूर देख लेना, अदरवाइज़ आपको ये चीज़ क्लियर नहीं होगी कि कैसे हमने फॉर्मूला बनाया था, किस तरीके से हमने फॉर्मूला लर्न किया था। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आपको हेल्प मिल जाएगी फाइंड आउट करने में। आप पहले वो दोनों वीडियो देख लेना, पहले फर्स्ट नंबर वाली एंड then second number वाली, देन फिर इस पर आना, ठीक है। चलो अब हमें ये तीन पार्ट निकालने हैं, देखते हैं कैसे निकालेंगे। तो हमें ये गिवन डाटा था, आपको पता है फर्स्ट पार्ट में हमें नाइदर ए और नॉर बी निकालना है, तो उसके लिए मैं सबसे पहले यूनियन निकाल के आऊँगी, क्योंकि देखो गिवन डाटा में मेरे पास कहीं पर भी यूनियन नहीं है। तो फर्स्टली मैंने यूनियन फाइंड आउट किया, number of A union B is equal to number of A plus number of B minus number of A intersection B. Now put the values. What is the value of number of A? Is 2800, okay, and plus number of B is 2300, okay, and minus number of A intersection B which is 400. अब हमने इन्हें सॉल्व किया, सॉल्व करके हमारे पास यहाँ पर कितना आ गया टोटल। अगर हम इन्हें सॉल्व कर रहे हैं तो ये इन दोनों को सॉल्व किया, that is over 2400 and plus में ये बच गया हमारा 2300। Now add this 0 0 7 and 4. तो अकॉर्डिंग टू दिस हमारा ए यूनियन बी कितना आ गया, 4700। Now our first part, Neither A nor B. We can find now? Yes, because we have number of U and also we have number of A union B. What the value of number of U? Number of U is 5000. It minus number of A union B. Recently अभी हमने find out किया है, this is 4700. Now subtract this, answer is 300. तो 300 people ऐसे हैं जो कि ना तो इंडियन एक्सप्रेस रीड करते हैं और ना ही ट्रिब्यून। तो लास्ट में अपना लैंग्वेज में ज़रूर लिख देना कि people who read neither A nor B is 300. In our second part we have to find how many read Indian Express only. Indian Express का नेम था ए, तो ए ओनली निकालना है। That means number of A minus B, which is number of A minus number of A intersection B. Put the value of number of A. Number of A is 2300 and put the value of number of A intersection B, which is 400. So subtract this, answer is 2400. Now in our third part, B only निकालना है because हमें फाइंड आउट करना how many read the Tribune only. Tribune का नेम था B, that means B only. B only का फॉर्मूला हमारा बी माइनस है, मतलब सिर्फ बी हो ए ना हो। तो नंबर ऑफ बी की वैल्यू हमारे पास कितनी थी 2300 और इंटरसेक्शन की वैल्यू हमारी कितनी थी 400। हमने सब्ट्रैक्ट किया जो कि हमारा कितना आ गया 1900। सो आंसर आ गया हमारा, ये पूरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। ये टाइप एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आपको नाइदर वाला फाइंड आउट करना हो तो कुछ भी नहीं करना, जस्ट यूनिवर्सल एंड यूनियन को सब्ट्रैक्ट कर दिया। और देखो इस क्वेश्चन में देखा जाए तो हमसे सारी चीज़ें ही पूछ ली, हमसे यूनियन भी निकलवा लिया, हमसे नाइदर वाला भी निकलवा लिया, हमसे ए ओनली भी निकलवा लिया, हमसे बी ओनली भी निकलवा लिया। एक क्वेश्चन और करते हैं जो काफ़ी, अ, बच्चों की प्रॉब्लम आ जाती है इस क्वेश्चन में, तो एक वो क्वेश्चन करवा देती हूँ एंड then फिर हम अपना टू इवेंट का टॉपिक यहीं फिनिश करेंगे। फिर नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं थ्री इवेंट से रिलेटेड काम करवाऊंगी। तो थ्री इवेंट में भी हम यही करेंगे, फर्स्टली पहले बेसिक सीखेंगे थ्री इवेंट में एंड then उनका ओनली वाला कॉन्सेप्ट अलग होता है। जैसे इसमें ये ओनली वाले के हम फॉर्मूले लर्न करते हैं, उसमें ओनली के लिए हमें वेन डायग्राम बनाना होता है, वो भी बहुत अच्छे से करवाऊंगी। तो ये जो आपकी एक्सरसाइज होती है, ये प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ सेट से रिलेटेड, ये टॉपिक चाहे बी सी ए वाले हैं, चाहे बी बी ए, चाहे बी कॉम पास, चाहे बी कॉम ऑनर्स, सभी के लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। इससे रिलेटेड एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट एक्सरसाइज है, इसे अच्छे से करना चाहिए और एक बार समझ आ जाए तो बहुत ही इजी है। चलो अब नेक्स्ट करते हैं।
So question is, in a group of 400 people, 250 can speak English only and 70 can speak Hindi only, and find these three things. एक यही क्वेश्चन है जो थोड़ा सा अलग सा है, अलग सा इन द सेंस कि मतलब हमें खुद सोचना पड़ेगा, पहले गिवन के पास जाना पड़ेगा, जबकि अदरवाइज़ हमने जो बाकी जितने भी टू इवेंट के क्वेश्चन किए हैं या फिर आपको जो भी आपकी बुक में मिलेंगे तो बहुत ही सिंपल सिंपल हैं, एक ही ऐसा क्वेश्चन है, एक दो ही ऐसे हैं इस टाइप के। तो इसको करने का तरीका भी सीख लेते हैं। कहते हैं 400 पीपल का एक ग्रुप है जिसमें से 250 ऐसे हैं जो इंग्लिश सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश बोल सकते हैं एंड 70 ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ हिंदी बोल सकते हैं। ओके, तो फर्स्टली हमारा वही काम कि टू इवेंट्स हैं या थ्री इवेंट्स, तो हमने देखा हमारे क्वेश्चन में टू ही इवेंट्स हैं, इंग्लिश की बात हो रही है और हिंदी की बात हो रही है। हाँ, वो बात अलग है कि फिर उन्होंने डाटा इंग्लिश ओनली और हिंदी ओनली का दे रखा है, लेकिन बात किस चीज़ की हो रही है, अ, यहाँ पर बात हो रही है इंग्लिश और हिंदी की। तो जब आप ए और बी लेट करोगे तो कई बार बच्चे गलती से ये लिख देते हैं people who can speak English only. No, आपने सिर्फ इंग्लिश लिखना है, ये तो डाटा ए ओनली का दे रखा है ना, ए नाम तो इंग्लिश का ही है और बी नाम हिंदी का है। ओके, तो हम लेट करते हैं। देखो तो हमारे पास हमने एक ए लेट किया और एक हमने बी लेट किया। ए हमने लिया people who speak English and second one is people who speak Hindi. Okay, now according to this हमें जो डाटा दे रखा है, हमें ये कहा है कि 400 पीपल का ग्रुप है। भाई ग्रुप के बारे में तो हम बाद में डिसाइड करते हैं कि ये यूनियन है या फिर यूनिवर्सल है। 250 ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश बोलते हैं, तो ध्यान से इंग्लिश का नाम है ए, लेकिन यहाँ पर जो हमें डाटा दे रखा है वो दे रखा है ए ओनली का, और ए ओनली का मतलब number of A minus B का। ए माइनस बी की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है, 250। ओके, इसी तरह से 70 ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ हिंदी बोलते हैं, हिंदी का नाम है बी, तो बी ओनली, बी ओनली का मतलब हमें number of B minus A दे रखा है। अब बात रहेगी 400 पीपल की। अब आप खुद देखो यूनिवर्सल के फॉर्मूले में तो देखा जाए, सॉरी यूनियन के फॉर्मूले में तो देखा जाए ना ए पता है ना बी पता है ना इंटरसेक्शन पता है, तो उल्टा ये तो फिर हमें यूनियन लेनी चाहिए। That is not a universal, that is over union. तो अकॉर्डिंग टू दिस, अब देखो ट्रिक से हमें बहुत जल्दी क्लियर हो जाता है यूनियन है यूनिवर्सल। अदरवाइज देखो वो भी टोटल वो भी टोटल, बस ये होता है कि इस टोटल में कुछ ना कुछ ज़रूर इन दो इवेंट से रिलेटेड होगा। यूनिवर्सल में उसमें वो भी आ जाते हैं, नाइदर वाली भी चीज़ आ जाती है। ठीक है, तो गिवन डाटा हमने लिख दिया। अब हमें जो फाइंड आउट करने हैं वो चीज़ लिखनी है।
हमारे फर्स्ट पार्ट में देखो क्या कहा है, वो बताओ जो इंग्लिश एंड हिंदी दोनों बोल सकते हैं। So according to first part we have to find English यानी कि ए एंड हिंदी यानी कि बी, ए इंटरसेक्शन बी जो कि हमें फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन मार्क डाल दिया। In our second part how many can speak English. अब देखो इंग्लिश के आगे ओनली नहीं लगाया, that means this is only A. Only A means जो सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ का मतलब ये वो वाला मत ले लेना, मतलब हमें यहाँ पर खाली ए लिखना है क्योंकि ए ओनली तो अलग चीज़ थी, वो हम लिख चुके हैं जो कि हमें गिवन था। हाउ मेनी स्पीक हिंदी, अब हिंदी की बात कर रहा है तो हम यहाँ पर लिख देंगे नंबर ऑफ बी हमें फाइंड आउट करना है। तो ये चीज़ हमें फाइंड आउट करनी थी। तो this is our given and this is our find out portion. ठीक है, तो अब हमने ये देखा कि भाई जब हम फर्स्ट पार्ट के पास गए तो फर्स्ट पार्ट भाई अब तो कहेगा भाई इंटरसेक्शन निकालना है, तो भाई अभी तक हमारी आदत रही है कि भाई देखो पता ही क्या है, हमें एक यूनियन का फॉर्मूला ही तो पता होता है, या फिर ए ओनली का या बी ओनली का, टू इवेंट में तो और कुछ भी नहीं आया। हाँ यूनिवर्सल वाला तब आता है जब नाइदर की बात करें, नाइदर का तो इस क्वेश्चन में कुछ है ही नहीं, तो बचा कौन, ए ओनली बी ओनली या फिर हमारा यूनियन। तो हमारी आदत यही है कि ए ओनली बी ओनली के पास हम तब जाते हैं जब हमें वो निकालना होता है। ठीक है, तो हम ये उसके पास जाते हैं यूनियन के फॉर्मूले के पास, लेकिन यूनियन के फॉर्मूले के पास जाने से पहले हम ये कहते हैं कि हमें चार में से तीन चीज़ें पता होंगी, हम तभी जाएंगे ताकि हम जो फोर्थ वाली वैल्यू जो अननोन है उसे निकाल आएँ। अब बात यह है कि कहता है ए इंटरसेक्शन बी निकालो, फिर हमने सोचा चलो यूनियन के फॉर्मूले के पास चलते हैं, तो यूनियन के फॉर्मूले के पास गए तो हमने देखा हमें number of A union B तो पता है, ठीक है, ए इंटरसेक्शन बी तो हमें निकालना ही है, यस। तो अब दिक्कत यह है कि ए और बी भी तो पता होना चाहिए था ना, लेकिन ए और बी तो नहीं पता, इनकी बजाय हमें कौन पता है, ए माइनस बी और बी माइनस ए पता है। तो सिर्फ और सिर्फ ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, तो आप इतनी सी चीज़ याद रखना कि जब हमें कुछ फाइंड करना होता है तो वो ये कहता है कि आप यूनियन के फॉर्मूले में तब जाना जब आपको तीन चीज़ें पता होंगी, तभी मैं ये निकालूंगा। तो ए इंटरसेक्शन बी को अब ये है कि भाई यूनियन भी देनी पड़ेगी, ए भी देना पड़ेगा, बी भी देना पड़ेगा, तभी मेरी वैल्यू निकाल के देंगे। तो अब आप बस इतनी चीज़ समझना कि आप पहले कहीं से नंबर ऑफ ए का अरेंजमेंट कर लो, नंबर ऑफ बी का अरेंजमेंट कर लो, तब यूनियन के फॉर्मूले के पास जाने का फ़ायदा है। अब हमने यही सोचा कि यूनियन के फॉर्मूले के पास तो अभी जाने का फ़ायदा नहीं है, तो अब ए और बी निकालना है तो जो दूसरे बचे हुए गिवन है इन्हीं के पास जाना पड़ेगा ना, और कोई रास्ता ही नहीं है, अब कहाँ जाएं हम। तो हमने ये दोनों चीज़ें उठा ली। ठीक है, चलो हम अब गए number of A minus B के पास। अब कुछ तो निकाल के आना है, हमारी फाइंडिंग क्या है, किसी तरह से नंबर ऑफ ए पता चल जाए, है ना। हमने कहा number of A minus B का फॉर्मूला होता क्या है, मुझे आता है number of A minus B का फॉर्मूला, वो लगा देती हूँ मैं। Number of A minus B का फॉर्मूला होता है number of A minus number of A intersection B. Yes, number of A minus B की वैल्यू है 250, ये तो दोनों ही नहीं पता। अच्छा आप यहाँ से क्या लेने आए हो? ये लेने आए हो ये? ये नहीं लेने आए, क्योंकि इसी को तो यूनियन के पास भेजना है। हम लेने आए हैं ये, किसी तरह ये पता चल जाए। हमने नंबर ऑफ ए को अपने पास रख लिया, इसको दूसरी साइड भेज दिया। ओके, वैसे इसको करने का एक और तरीका भी है, वो थोड़ा सा शॉर्टकट है, वो बाद में बताऊंगी। <coughs> टू फिफ्टी प्लस में दिस, इसका हमने कोई नाम रख दिया फर्स्ट इक्वेशन। ठीक है, अब मैं दूसरे गिवन के पास गई। दूसरा गिवन क्या था? कहता है बी माइनस ए बी ले लो, वहाँ से भी कुछ निकाल लेना, क्योंकि आप क्वेश्चन तो सॉल्व करना ही है ना, तो गिवन की हेल्प लेनी पड़ेगी। This is over seventy and we know that the formula of B only. Okay, now put the values. Number of B minus seventy. अब ये भी कहते हैं भाई देखो ना तो ये पता है ना तो ये, आप क्या लेने आए थे? हम लेने आए थे ये, तो कहते हैं ठीक है इसको अपने पास रख लो, दूसरे वाले को इस साइड भेज दो। चलो फिर इसका भी नाम कुछ ना कुछ रख दिया। अब देखो नंबर ऑफ ए है, चाहे जैसा मर्जी है, है तो सही। नंबर ऑफ बी है, हाँ जी। यूनियन है, हाँ जी। अब इंटरसेक्शन खुश हो गया, यूनियन के फॉर्मूले के पास जा सकते हैं। चलो चलते हैं, सारी वैल्यू पुट करते हैं। चलो यूनियन की वैल्यू क्या थी? यूनियन की वैल्यू हमारी थी, देखते हैं, four hundred. Okay, four hundred put कर दिया। नंबर ऑफ ए की वैल्यू भी देख के आते हैं। नंबर ऑफ ए की है ये two fifty plus number of A intersection B plus number of B की देख के आते हैं, which is seventy plus number of A intersection B, and ये तो लास्ट में बचा ही यही। ओके चलो अब सॉल्व करते हैं। सॉल्व करने के लिए हमने देखा एक प्लस का एक माइनस का, ये तो कट ही गया। चलो बाकी सारी न्यूमेरिक वैल्यू एक साइड भेज देते हैं। अब देखो क्वेश्चन में खाली ये रह गया ना, क्योंकि तीन चीज़ों, चार चीज़ों में से तीन तो हमने बता ही दी थी। This is four hundred, this is three twenty and this is A intersection B. So our answer is eighty. Okay, अब हम अपना ए ओनली और बी ओनली के पास जाकर अपना ए और बी निकाल लेंगे। चाहे तो आप फर्स्ट इक्वेशन और सेकंड इक्वेशन के पास चले जाओ, चाहे आप सीधा डायरेक्ट भी जा सकते हो, क्योंकि देखो नंबर ऑफ ए निकालना, नंबर ऑफ बी निकालना है, तो हमारी फर्स्ट इक्वेशन मैं उतार देती हूँ। ये देखो ये थी फर्स्ट इक्वेशन, जिसमें से अब मुझे जब ए इंटरसेक्शन बी पता ही है तो मैं सीधा यहीं पर एटी ना पुट कर दूँ, नंबर ऑफ ए निकल जाएगा, क्योंकि सेकंड पार्ट में ये निकालना था। तो ये कितना आ गया हमारा three thirty. So number of A भी हमारा निकल गया। ठीक है, इसी तरह से अब मैं सेकंड इक्वेशन भी उतार देती हूँ। This is our second equation. Now put the value of Number of A intersection B which is 80, so our answer is 150। तो बस सब सारे आंसर निकाल लिए। हमें ये तीन चीज़ें चाहिए थी, तीनों चीज़ें हमने निकाल ली। तो बहुत ही सिंपल तो था, बस ये था कि थोड़ा सा सोचने वाला था। अच्छा, मैं आपको कह रही थी ना कि शॉर्टकट, चलो शॉर्टकट भी बता देती हूँ। तो क्वेश्चन का शॉर्टकट यही है कि बच्चों एक फॉर्मूला हमें लर्न करना पड़ेगा। जैसे यूनियन का सिर्फ और सिर्फ इस क्वेश्चन में यूज़ होना था, इसी वजह से छोटा तो बहुत पड़ जाएगा, लेकिन ये हो जाता है कि एक चीज़ को स्पेशल याद रखना, पेपर में प्लस माइनस की गलती हो जाएगी, मान लो कई बार फॉर्मूला नहीं ध्यान रहता और गलत फॉर्मूला लगा दिया तो दिक्कत आ जाती है। इसी वजह से वो थोड़ा सा लेंथी मेथड मैं ज़रूर करवाती हूँ, लेकिन ये हो जाता है कि चलो उसमें बिल्कुल वैसे ही स्टेप्स होते हैं जैसे हम नॉर्मल यूनियन का फॉर्मूला लगाते हैं। अगर कोई शॉर्टकट करना चाहता हो तो फिर उसे इस फॉर्मूले को लर्न करना पड़ेगा। देखो क्या है यूनियन का फॉर्मूला। देखो वैसे अगर इसके सेंस को समझो तो फिर ये आसान पड़ता है, क्योंकि देखो यूनियन का फॉर्मूले में क्या है आपको ये तो पता है कि मतलब ये वो होते हैं जो कुछ ना कुछ इवेंट से रिलेटेड रखेंगे। तो ये हो गया ए ओनली वाले। जैसे मैंने एक आपको कहा था मैंगो वाले स्टूडेंट हाथ खड़ा करो, एप्पल वाले हाथ खड़ा करो, और जो दोनों वाले हैं वो हाथ खड़ा करो। तो ये वो वाली चीज़ हो गई, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, एक तरफ से यूनियन का फॉर्मूला यही होता है, A only plus B only, तो यूँ ध्यान रखना सारी चीज़ें प्लस की आती हैं, और बोथ। अगर ये फॉर्मूला याद रख सकते हो तो ये क्वेश्चन बस हो भी गया। देखो यूनियन गिवन थी, यूनियन कितनी थी हमारी 400, ए ओनली कितनी गिवन थी 250, बी ओनली कितनी गिवन थी 70, और इंटरसेक्शन हमें निकालनी थी। लो छोटा तो पड़ गया। चलो अगर फॉर्मूला याद कर सकती हो तो, तो बहुत अच्छी बात है, सिर्फ इसी क्वेश्चन के लिए ही काम आएगा। लो, क्योंकि ये होता है फॉर्मूला, क्योंकि इसके मीनिंग में ही साफ क्लियर है। ए ओनली वाले ने अलग हाथ खड़ा किया, जिन्होंने सिर्फ मैंगो को पसंद किया, जिन्होंने सिर्फ एप्पल को पसंद किया, तो दोनों जो पसंद किया, जो मैंने एक एग्जांपल दिया था उससे रिलेटेड लर्न करने के लिए कह रही हूँ। बस लो यही आया था ना आंसर, कहाँ इतना लेंथी करके और कहाँ छोटा सा आ गया। बस आगे तो आपको पता ही है, ए ओनली के पास जाके नंबर ऑफ ए निकाल लोगे। ये था A only which is 250, number of A find करना था, सेकंड पार्ट हो गया ना, वो फर्स्ट पार्ट तो यही हो गया था। और intersection is 80, so number of A कैसे निकालोगे, 250 प्लस में 80 विच इज़ 330, यही आया था।
सेकंड पार्ट में बी निकालना था, जैसे फर्स्ट पार्ट में ये चीज़ निकालनी थी, सेकंड पार्ट में ये निकालनी है। बी माइनस ए हमारा था सेवेंटी, बी हमें फाइंड आउट करना था, ए इंटरसेक्शन बी हमारी एटी थी। This is over one fifty. बस एंड दिस, ये तीनों आंसर देख लो, यही था, यही थे हमारे तीनों पार्ट, ये इंटरसेक्शन, ये ए और ये बी। ओके ना, हमारे तीनों आंसर आ गए। तो आज की वीडियो भी हमारी यहीं फिनिश होती है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। बाय।